अस्सलाम वालेकुम सभी को। तो जी चाट तो सबको पसंद है, लेकिन कोई भी चाट हो, चाहे वो आलू टिक्की हो, दही बड़े हो या कोई भी चाट हो, मीठी चटनी उसकी जान होती है। मीठी चटनी इज़ मस्ट. आज उसी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ले ली है इमली एक कप। ये सीडलेस इमली है, वज़न में देखें तो ये लगभग 200 ग्राम इमली होगी। सीडलेस इमली जो है आसानी से मार्केट में मिल जाती है, बीज नहीं होते हैं इसमें। और अगर आपके पास बीज वाली है तो आप आसान उसके बीज हटाकर इसको ले सकते हैं। और साथ में मैंने यहाँ पर ली है आम की खटाई, जिसको हम aamchur भी कहते हैं, Dry mango, वो मैंने यहाँ पर 50 ग्राम ली है। कप से मेजर करें तो हाफ़ कप। तो दोनों ही मिलाकर जो क्वांटिटी है हमारी 250 ग्राम्स हो गई है। इन दोनों को अब हम गर्म पानी में चार से पाँच घंटे के लिए सोक कर कर रखेंगे साथ में। ये दोनों ही तरह की खटाई यूज़ करने से जो चटनी का टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है। दोनों तरह की खटाई यूज़ करके देखिए एक बार। अब देखिए यहाँ पर चार से पाँच घंटे हमने इसको गर्म पानी में छोड़ दिया था और ये सारी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए, एकदम पल्पी। आप चाहें तो इसको इसी तरह से मैश करके इसका पल्प निकाल सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि आप इसको ग्राइंड कर लीजिए। तो दो बैचेस में थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको ग्राइंड कर लीजिए। मैंने भी इसको ग्राइंड कर लिया, इससे हमें पल्प की क्वांटिटी अच्छे से मिल जाती है। तो ये देखिए दोनों ही चीज़ें हमने साथ ही में ग्राइंड कर ली हैं और इस तरह से इसका पल्प हमने ले लिया है। लेकिन ग्राइंड करने में इसके जो रेशे वगैरह हैं वो भी इसमें रह जाते हैं, तो इसको हम ग्राइंड करने के बाद छान लेंगे। तो दो दो बैच में इसको आसानी से आप इसको स्टेन कर लीजिए। और कोशिश ये करें कि जो स्टेनर हो आपका वो थोड़ा सा मोटी जाली का हो, तो इजीली ये स्टेन हो जाएगी। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर भी स्टेन कर सकते हैं अगर कोई प्रॉब्लम आए तो। तो इससे क्या होगा कि जो रेशे होते हैं इमली के वो निकल जाएंगे और ये इस तरह से देखिए हमें ये स्मूथ एक पल्प इसका मिल जाएगा। ये देखिए आप देख सकते हैं इसको छानने के बाद ये कैसे रेशे जो हैं इमली के वो अलग हो चुके हैं, वरना जब हम चटनी बनाते हैं तो फिर ये मुंह में आते हैं, इसलिए इनको हम इस तरह से अलग कर देंगे। अब एक पैन में दो टेबलस्पून Oil गरम करके इसमें वन फोर टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा क्रैकल हो जाएगा तो फिर इसमें हम गुड़ ऐड करेंगे। गुड़ हमने यहाँ पर फाइव हंड्रेड ग्राम लिया है, मीन्स जो खटाई है उसकी क्वांटिटी का डबल इसमें गुड़ जाएगा। तो जिस भी मेजरमेंट से आप लें, बस इतना ध्यान रखें कि जितना हम खटाई वाला इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं उसका डबल हम गुड़ यूज़ करेंगे। तो गुड़ को इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में हमने मैश कर लिया था, उसके बाद हमने इसमें ऐड किया है ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। तो इसको चलाते हुए गुड़ को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। गुड़ को मेल्ट करते टाइम थोड़ा सा पानी ज़रूर ऐड कीजिए, जिससे गुड़ हमारा जलता नहीं है। ये देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया और अच्छे से बॉईल भी होने लगा है। इस स्टेज पर यहाँ पर मैं one fourth cup sugar add कर रही हूँ। शुगर ऐड करने से चटनी में जो है एक अलग सी शाइन ऐड हो जाती है, बट ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ऐड करके देखिए एक अच्छी सी शाइन आ जाएगी चटनी में। तो शुगर भी जब हमारी मेल्ट हो जाएगी, उसके बाद जो हमने पल्प रेडी करके रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इन सारी ही चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इसको पाँच से दस मिनट के लिए कुक कर लेंगे। बर्तन में थोड़ा सा पल्प रह गया था तो उसमें थोड़ा पानी ऐड करके मैंने इसमें मिला दिया है। अब इसको हम चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे जब तक इसमें अच्छा सा बॉयल ना आ जाए। तो ये देखिए इसको पाँच से दस मिनट हो चुके हैं पकते हुए। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो एक टीस्पून मैंने यहाँ पर नमक लिया है, आधा टीस्पून काला नमक। काला नमक ज़रूर ऐड करें, काफ़ी अच्छा टेस्ट देता है। साथ में जाएगा इसमें एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून saunf का पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून ज़ीरा पाउडर। saunf का पाउडर और ज़ीरा पाउडर ऐड करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इन सारे ही ड्राई मसालों को अच्छे से चटनी में मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए और कुक कर लेंगे। कंसिस्टेंसी आप यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर ये आपको ज़्यादा पतली लगे तो ज़्यादा देर तक इसको पका लीजिए, गाढ़ी हो जाएगी। और अगर ज़्यादा थिक लगे तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको पतला कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मेरी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। देखिए अच्छा सा बॉयल आ गया है। चटनी बस इसी स्टेज तक पकानी है, हमारी बनकर रेडी है। क्योंकि ये ठंडी होने के बाद और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। तो अगर शुरू में आपको थोड़ी सी पतली लग रही है तो उसको वैसे ही रहने दीजिए। ये जब ठंडी होगी तो ये और थिक हो जाएगी। तो ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी में हमारी चटनी बन करके एकदम रेडी हो चुकी है। जितनी आप यूज़ करना चाहें यूज़ कर सकते हैं। बाकी के आप एक ग्लास के कंटेनर में स्टोर करके इसको लगभग एक से दो महीने तक आराम से रख सकते हैं। देखिए ठंडी होने के बाद चटनी कितनी गाढ़ी हो चुकी है। तो मैंने जितनी यूज़ करना था कर लिया। अब इस कंटेनर में जो बची हुई चटनी है, मैं एयर टाइट कंटेनर में इसको रख कर एक दो महीने के लिए तो ये आराम से चल जाएगी। ये देखिए कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है। पसंद आए तो रेसिपी को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए।